हाँ जी भाई, अब इसमें page number five point five पर इलस्ट्रेशन नंबर फाइव पॉइंट वन के थ्रू हम समझेंगे कि activity based costing कैसे वर्क करती है, कैसे इसके अंदर कैलकुलेशन होती है और क्या डिफरेंस है activity based costing में और जो ट्रेडिशनल कॉस्टिंग हमने ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन में सीखी थी उसमें। तो समझाने के लिए सारा का सारा कंसेप्ट मैं यूज़ करने वाला हूँ illustration number five point one, जिसमें लिखा है A B Z company limited produces three products A B and Z for which the standard cost and quantitative quantities per unit are as follows. हमें एक कंपनी के कुछ प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन दी जाने वाली है। तीन प्रोडक्ट कंपनी बनाती है जिनके नाम है ए, बी एंड जेड। ये तीनों प्रोडक्ट बनाने के लिए इनको कुछ रॉ मटेरियल और कुछ लेबर की रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले इन्होंने एक आउटपुट हमें बताया कि इनका आउटपुट हमारा कितना रहता है। जो प्रोडक्ट ए है उसकी हम दस हज़ार यूनिट्स बनाते हैं, प्रोडक्ट बी जो है उसकी बीस हज़ार यूनिट्स और जो प्रोडक्ट सी है उसकी तीस हज़ार यूनिट्स है। इसके बाद इसमें इंफॉर्मेशन है direct material per unit, direct material जो कि पर यूनिट के लिए है। जो ए प्रोडक्ट है उसके अंदर रुपीज़ फिफ्टी का मटेरियल लगता है, प्रोडक्ट बी के अंदर रुपीज़ फोर्टी का मटेरियल लगता है और प्रोडक्ट सी के अंदर, प्रोडक्ट जेड के अंदर थर्टी टू रुपीज़ का मटेरियल लगता है। ये पर यूनिट मटेरियल है। उसके बाद लेबर कॉस्ट बताई गई है, direct labour cost, direct labour, और ये भी पर यूनिट के लिए बताई गई है। जो फर्स्ट हमारा प्रोडक्ट है उसके अंदर रुपीज़ थर्टी की लेबर लग रही है, जो सेकंड प्रोडक्ट है उसमें रुपीज़ फोर्टी की लेबर लग रही है और जो थर्ड प्रोडक्ट है उसके अंदर रुपीज़ फोर्टी एट लेबर के लिए हम खर्च कर रहे हैं। उसके बाद इसमें अदर इंफॉर्मेशन गिवन है, मैं उसे अलग कर लेता हूँ। ये दो कॉस्ट में बताई है पर यूनिट के फॉर्म में और सबसे पहले हमें आउटपुट बताया गया था। अब इसमें लिखा है labour hour per unit, labour hour per unit, एक यूनिट को बनाने में कितना टाइम लगता है, लेबर आवर कितना लगता है। फर्स्ट यूनिट को बनाने में थ्री आवर्स का टाइम लगता है एक पीस बनाने में, सेकंड को बनाने में फोर आवर्स लगते हैं लेबर के और थर्ड को बनाने में फाइव आवर्स लगते हैं लेबर के। ऐसे इसमें एक मशीन our भी गिवन है, मशीन our per unit. जो मशीन our है वो यहाँ पे फोर आवर्स का टाइम लग रहा है। एक पीस बनाने में चार घंटे मशीन को काम करना पड़ेगा, यहाँ पे भी चार घंटे ही काम करना पड़ेगा और उसके बाद फिर सेवन आवर्स काम करना पड़ेगा प्रोडक्ट जेड को बनाने में। फिर और एडिशनल इंफॉर्मेशन गिवन है जिसमें बताया गया number of purchase requisition, number of purchase requisition.
ए प्रोडक्ट को बनाने के लिए जो मटेरियल मंगाया गया वो छह सौ बार मंगाया गया। टोटल छह सौ टाइम्स हमने मटेरियल मंगाया। नंबर ऑफ परचेज रिक्विजिशन का मतलब है कितनी बार आपने मटेरियल मंगाने के लिए रिक्विजिट किया। आगे उसके बाद इसके अंदर जो सेकंड प्रोडक्ट है उसमें नौ सौ टाइम्स मटेरियल मंगाया गया है और Z के अंदर एक हज़ार टाइम्स जो है ये मटेरियल मंगाया गया है। फिर उसके बाद number of machine setup, number of machine setups, जो फर्स्ट प्रोडक्ट है उसको बनाने के लिए हमने मशीन को एक सौ बीस बार सेटअप किया, जो सेकंड प्रोडक्ट है उसको बनाने में एक सौ तीस बार सेटअप किया और जो थर्ड है उसको बनाने में हमने एक सौ पचास बार अपनी मशीन को सेटअप किया। ये क्वेश्चन के अंदर हमें इंफॉर्मेशन गिवन है प्रोडक्ट से रिलेटेड। उसके बाद कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन और गिवन है। इसमें लिखा है production overhead split by department. ये जो काम है इसको करने के लिए हमने दो डिपार्टमेंट बनाए गए हैं। डिपार्टमेंट वाइज, डिपार्टमेंट वाइज हमारा खर्चा कितना हो रहा है। दो डिपार्टमेंट हैं, टोटल हमारा खर्चा सत्ताईस लाख का हुआ है और दो डिपार्टमेंट के अंदर एक खर्चा हुआ है, प्रोडक्ट डिपार्टमेंट एक्स में और डिपार्टमेंट वाई में बना है। बारह लाख रुपए का खर्चा डिपार्टमेंट एक्स में हुआ है और उसके बाद पंद्रह लाख रुपए का खर्चा हमारा डिपार्टमेंट वाई में हुआ है। उसी तरीके से एक और बार ये खर्चे जो हैं वो डिवाइड किए गए हैं। उससे पहले इसमें लिखा है department X is labour intense, यहाँ पर लेबर का काम ज़्यादा होता है, और जो department Y is machine intense, यहाँ पर मशीन से काम होता है। डिपार्टमेंट एक्स लेबर को यूज़ कर रहा है, डिपार्टमेंट वाई मशीन को यूज़ कर रहा है। Total hour in department X is two lakh और टोटल दो लाख घंटे काम हुआ है यहाँ पर। और जो डिपार्टमेंट वाई है उसमें मशीन ने जो काम किया वो पाँच लाख घंटे काम किया है। मतलब ये पूरे डिपार्टमेंट का जो एक्स का खर्चा है वो बारह लाख का है, जिसके लिए दो दो लाख घंटे लेबर को वर्क करना पड़ा है। ये पंद्रह लाख का खर्चा हुआ है जिसके लिए मशीन को पाँच लाख घंटे काम करने पड़ा है। फिर उसके बाद उन्होंने इसी खर्चे को एक बार फिर से स्प्लिट किया है according to activity, activity wise. यही खर्चा एक्टिविटी वाइज डिवाइड किया जाएगा। अब सत्ताईस लाख का खर्चा तो सत्ताईस लाख है, लेकिन एक्टिविटी के बेस के ऊपर इसे डिवाइड किया गया है। आगे इन्होंने इसी खर्चे को एक्टिविटी के हिसाब से जब डिवाइड किया तो receiving and inspection, inspection and receiving से रिलेटेड खर्चा डाला है, रिसीविंग एंड इंस्पेक्शन। ये मटेरियल का रिसीविंग और मटेरियल का इंस्पेक्शन होगा जिसमें टोटल खर्चा चौदह लाख रुपए का हुआ है। और उसके बाद production and scheduling, production and scheduling में जो खर्चा हुआ है हमारा प्रोडक्शन में वो जो खर्चा हमारा हुआ है वो है रुपीज़ थर्टीन लाख। अगर आप देखेंगे तो टोटल खर्चा वही सत्ताईस लाख है। यहाँ पर डिपार्टमेंट के हिसाब से बांटा गया बारह और पंद्रह, यहाँ पर एक्टिविटी के हिसाब से बांटा गया चौदह और तेरह लाख रुपए, टोटल सत्ताईस लाख रुपीज़ है। और जो एक्टिविटी है इसमें number of batch received inspected, यहाँ पे जो बैच हमने रिसीव किए हैं, यहाँ पे जो बैच हमारा था वो कितना था, टोटल ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। और दूसरे डिपार्टमेंट के अंदर जो दूसरा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है वहाँ पर जो बैच या सेटअप जो हमने वर्क किए हैं, सेटअप वो टोटल सेटअप हमने किए हैं फोर हंड्रेड। तो ये हमारा टोटल डेटा है जो क्वेश्चन के अंदर गिवन है और इस डेटा के बेस पर आपको दो बार कॉस्टिंग करनी है। इसमें लिखा है required prepare cost statement under traditional absorption costing and activity based costing method and also prepare a result for the two method and give your comment. आपको दोनों मेथड से अपना रिजल्ट बताना है, कमेंट देना है। रिजल्ट बताने का मतलब एक यूनिट प्रोडक्ट जो बनेगा उसकी total cost according to traditional system और according to activity based costing system क्या होगी, ये निकालने की कोशिश करेंगे। चलिए सबसे पहले हम इसके अंदर ट्रेडिशनल सिस्टम की बात कर लेते हैं। Traditional traditional method traditional method कहते हैं जी जो भी आपके ओवरहेड्स हुए हैं वो टाइप ऑफ आवर्स के बेसिस पे, टाइप ऑफ आवर्स के बेसिस पर, जैसे कि डिपार्टमेंट एक्स है उसमें लेबर ने काम किया तो लेबर our के बेसिस पे निकाल लीजिए, और जो डिपार्टमेंट वाई है उसके अंदर मशीन ने काम किया तो मशीन are rate आप निकाल लीजिए। तो जो ट्रेडिशनल सिस्टम है उसके अंदर हम दो रेट निकालने वाले हैं। एक डिपार्टमेंट एक्स के लिए कौन सा रेट निकालेंगे, उसके लिए लेबर are rate. एक डिपार्टमेंट वाई के लिए निकालेंगे, डिपार्टमेंट वाई में मशीन में काम किया है तो हम निकाल लेंगे मशीन are rate. कैसे निकाले जाते हैं रेट? काफ़ी सिंपल तरीका है, पहले हमने ऑलरेडी सीखा हुआ है। अगर हमें रेट निकालना है तो सबसे पहले हम टोटल ओवरहेड लेते हैं उस डिपार्टमेंट के, और उस डिपार्टमेंट में जितने भी मशीन are या लेबर are use किए हैं उनको डिवाइड कर देते हैं उससे। तो सबसे पहले जो फर्स्ट डिपार्टमेंट एक्स है, सत्ताईस लाख में से बारह लाख रुपए का खर्चा हमारा उसमें हुआ है, और उसमें जो लेबर are use हुए हैं वो कितने हुए हैं, दो लाख। तो अगर मैं डिवाइड कर दूं तो ये six rupees per hour rate आ जाता है मेरा labour hour rate. Department Y के अंदर टोटल खर्चा मेरा हुआ है फिफ्टीन लाख रुपीस, और इसमें मशीन ने काम किया और मशीन ने फाइव लाख आवर काम किया है। अगर मैं डिवाइड कर दूं तो रेट आ जाता है थ्री रुपीज़ पर आवर। यह है मेरा ट्रेडिशनल सिस्टम जिसमें मैंने दो रेट निकाल लिए हैं, एक लेबर are rate और दूसरा मशीन are rate. अब इसी के अंदर हम दोबारा रेट निकालेंगे activity based costing के अंदर, activity based costing के अंदर हम ये देखेंगे कि खर्चा हुआ डिपार्टमेंट वाइज नहीं बल्कि एक्टिविटी वाइज क्या हुआ। तो आप देखेंगे तो ये सत्ताईस लाख का खर्चा डिपार्टमेंट एक्स और वाई में ज़रूर हुआ है, लेकिन जो काम इन्होंने किया वो मेटल को रिसीव और इंस्पेक्शन से रिलेटेड किया और प्रोडक्शन से रिलेटेड किया। मतलब डिपार्टमेंट दो हैं लेकिन काम दो कर रहे हैं, मेटेरियल से रिलेटेड और प्रोडक्शन से रिलेटेड। तो मटेरियल से रिलेटेड हमारा कितना खर्चा हुआ और मटेरियल के कितने बैच बनाए गए, उसके बेस पे हम बैच कॉस्ट यहाँ पे निकालने की कोशिश करेंगे। तो for receiving and inspection, receiving and inspection, इस एक्टिविटी के लिए हम क्या करने वाले हैं, हम देखने वाले हैं हमारा टोटल खर्चा कितना हुआ। हमारा टोटल खर्चा हुआ है फोर्टीन लाख रुपीस और डिवाइड करेंगे कितने बैच में हमने ये काम किया। ये बैच कॉस्ट बन रही है, बैच कॉस्ट, और डिवाइड अगर हम कर देते हैं दो लाख दो हज़ार पाँच सौ से, तो fourteen lakh divide by two thousand five hundred करने से rupees five sixty per batch cost हमारी आ गई पर बैच। अब बैच में देख लेंगे, हो सकता है यूनिट हमने कितनी बनाई है वो चेक कर लेंगे पर बैच। दूसरा जो हमारा डिपार्टमेंट था वो क्या था, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट था। तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए क्या निकालेंगे, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए निकालने वाले हैं पर सेटअप कॉस्ट। कैसे निकालेंगे, तेरह लाख का हमारा खर्चा हुआ और इसमें टोटल जो सेटअप हमने किए वो चार सौ सेटअप किए। तो तेरह लाख रुपए को हम डिवाइड करेंगे चार सौ से, तो पर सेटअप कॉस्ट हमारी आ रही है रुपीज़ तीन हज़ार दो सौ पचास। ये सारा काम करने के बाद हमें एक काम और करना पड़ेगा, वो यह है कि जो बैच हमने कॉस्ट निकाली है इस बैच से पर यूनिट कॉस्ट हमें और निकालनी पड़ेगी। हम इसमें देखें तो तीन प्रोडक्ट हम बना रहे हैं, प्रोडक्ट ए, प्रोडक्ट बी और प्रोडक्ट जेड। तो यहाँ पर एक बैच की कॉस्ट हमारी पाँच सौ साठ रुपये है, लेकिन ये पर यूनिट प्रोडक्ट ए बनाने में कितनी आती है, प्रोडक्ट बी बनाने में कितनी आती है और प्रोडक्ट सी बनाने में कितनी आती है, सी नहीं बल्कि जेड बनाने में कितनी आती है, ये भी हमें जानना ज़रूरी है। कैसे पता लगाएंगे, अगर आप नोटिस करेंगे तो टोटल नंबर ऑफ बैचेस हमारे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हैं और यही बैच जो है वो यहाँ से भी निकल जाएंगे। आप अगर मटेरियल रिक्विजिशन का टोटल करेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है। छह सौ बार सामान ए के लिए मंगाया गया, नौ सौ बार सामान बी के लिए मंगाया गया और एक हज़ार बार सामान जेड के लिए मंगाया गया। इन तीनों को अगर आप ऐड करोगे तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड टाइम सामान मंगाया गया और ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड यही वो बैच है। तो अगर मैं बैच की कॉस्ट जान चुका हूं तो मुझे ये पता चल सकता है activity based costing में कि कितना टोटल खर्चा ए के लिए हुआ होगा।
हमने छह सौ बार सामान मंगाया है और एक बार सामान मंगाने की कॉस्ट पाँच सौ साठ आती है, तो क्या करेंगे हम पाँच सौ साठ को मल्टीप्लाई करेंगे कितनी बार, छह सौ बार, और दूसरे डिपार्टमेंट में इसी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, नौ सौ टाइम्स, और तीसरे डिपार्टमेंट के लिए कितनी बार मल्टीप्लाई करेंगे, एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे। ऐसा करने से आपको डिपार्टमेंट ए की टोटल कॉस्ट, डिपार्टमेंट बी की या जो प्रोडक्ट ए है उसकी टोटल कॉस्ट, प्रोडक्ट बी की टोटल कॉस्ट और प्रोडक्ट जेड की टोटल कॉस्ट मिल जाएगी। और इस टोटल कॉस्ट को अगर मैं डिवाइड कर दूं जितनी यूनिट का मैंने प्रोडक्शन किया तो मुझे कॉस्ट पर यूनिट का पता चल जाएगा। यहाँ पे मैं डिवाइड करूँगा दस हज़ार से, उसके बाद यहाँ पे मैं डिवाइड करूँगा बीस हज़ार से, और यहाँ पे मैं डिवाइड करूँगा फिर तीस हज़ार से, तो मुझे पता चल जाएगा कि individual cost per unit activity base के हिसाब से रिसीविंग एंड इंस्पेक्शन की क्या होगी। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, five sixty multiply by six hundred divide by ten thousand, और अगर मैं कर दूं तो रेट आ रहा है thirty three point six zero per unit. दूसरी बार करेंगे five sixty multiply by nine hundred और डिवाइड करने वाले हैं ट्वेंटी थाउजेंड, इसको कैलकुलेट करने से फिगर आ रही है ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स zero. तीसरी बार five sixty multiply by one thousand और डिवाइड करने वाले हैं इसे हम थर्टी थाउजेंड से, तो जो कॉस्ट आ रही है वो आ रही है एटीन पॉइंट सिक्स सेवन। तो ये मेरे प्रोडक्ट ए की, प्रोडक्ट बी की और प्रोडक्ट जेड की प्रोडक्ट जेड की पर मटेरियल रिक्विजिशन कॉस्ट मेरे पास आ गई है, per unit sorry per unit cost मेरे पास आ गई है। अच्छा, सेम ऐसे ही प्रोडक्शन जो हुआ उसका भी ये पर बैच कॉस्ट है, पर बैच, इसको भी क्या करना पड़ेगा, तीन पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा कि ए के लिए पर यूनिट कितना है, बी के लिए पर यूनिट कितना है और जेड के लिए पर यूनिट कितना है। अगर आप नोटिस करोगे तो नंबर ऑफ मशीन सेटअप जो टोटल है एक सौ बीस, एक सौ तीस और डेढ़ सौ सबको ऐड करोगे तो फिगर चार सौ सेटअप बन जाएगी। और हमने पर सेटअप कॉस्ट निकाल रखी है तीन हज़ार दो सौ पचास। तो प्रोडक्ट ए बनाने में सेटअप कितनी बार करना पड़ा हमें, एक सौ बीस टाइम, तो एक सौ बीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए। दूसरे प्रोडक्ट को बनाने में कितनी बार सेटअप करना पड़ा, एक सौ तीस टाइम्स, और तीसरे प्रोडक्ट को बनाने में सेटअप करना पड़ा at the rate of one fifty times. और उसके बाद इससे हमारी टोटल कॉस्ट आ जाएगी। अगर मैं आउटपुट से डिवाइड कर दूं तो पर यूनिट कॉस्ट कन्वर्ट हो जाएगी। आउटपुट यहाँ पे रहेगा दस हज़ार यूनिट, यहाँ पे रहेगा बीस हज़ार यूनिट और यहाँ पे रहेगा तीस हज़ार यूनिट। अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो ये कॉस्ट अब मेरी क्या हो जाएगी, तीन हज़ार दो सौ पचास मल्टीप्लाई बाय one twenty times, और उसके बाद फिर डिवाइड करते हैं इसे टेन थाउजेंड से, तो रेट आ रहा है मेरे पास रुपीज़ थर्टी नाइन पर यूनिट। उसके बाद वन थर्टी और मल्टीप्लाई बाय तीन हज़ार दो सौ पचास और डिवाइड करते हैं इसे ट्वेंटी थाउजेंड से, तो वैल्यू आ रही है twenty one point वन टू फाइव, और तीसरी बार one fifty multiply by three two five zero और डिवाइड बाय थर्टी थाउजेंड, और ये फिगर आ रही है सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव। ये कॉस्ट आ गई हमारी पर यूनिट। अब बड़ी आसानी से हम ट्रेडिशनल सिस्टम में और जो हमारा एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग सिस्टम है उसमें अपने प्रोडक्ट की फाइनल कॉस्ट निकाल सकते हैं। तो दो सिस्टम से कैलकुलेशन करने वाले हैं। Number one traditional, number two activity based. हमारे पास जो प्रोडक्ट है वो तीन प्रोडक्ट हैं, product A, product B, product C. Product A, product B and product C. सबसे पहले डायरेक्ट मटेरियल की बात कर लेते हैं। Direct material direct material direct material की कॉस्ट हमारी फिक्स है। क्वेश्चन के अंदर डायरेक्ट मटेरियल प्रोडक्ट ए में पचास रुपये का लगने वाला है, प्रोडक्ट बी में चालीस रुपये का लगने वाला है और प्रोडक्ट जेड में, सी है, सी नहीं है जेड है, जेड में लगने वाला है थर्टी टू रुपीज़। सेम यहाँ पे लिखा जाएगा क्योंकि इसके बारे में इसमें तो कोई चेंज है नहीं। ओवरहेड के डिस्ट्रीब्यूशन में एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग काम में आएगी। फिर डायरेक्ट लेबर की बात कर लेते हैं। Direct labour direct labour direct labour के अंदर थर्टी रुपीज़ का हमारा खर्चा है, फिर उसके बाद फोर्टी रुपीज़ का हमारा खर्चा है और उसके बाद फिर फोर्टी एट रुपीज़ का हमारा खर्चा है। यहाँ पर भी सेम रहेगा, thirty rupees, forty rupees and forty eight rupees. यहाँ पे अब थोड़ा सा फर्क पड़ेगा। अब जो ओवरहेड है, जो पहले हमारा डिपार्टमेंट एक्स है, डिपार्टमेंट एक्स और फिर डिपार्टमेंट वाई, उसके खर्चे जो हमें लेने हैं वो अकॉर्डिंग टू are लेने हैं और हमारा जो रेट है यहाँ पर सिक्स रुपीज़ पर आ रहा है और यहाँ पर थ्री रुपीज़ पर आ रहा है। तो यहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि प्रोडक्ट ए बनाने के अंदर जो डिपार्टमेंट एक्स है, क्योंकि डिपार्टमेंट एक्स लेबर को यूज़ कर रहा था, लेबर कितने घंटे यूज़ हुई है, तीन घंटे लेबर यूज़ हुई है और तीन घंटे छः रुपये के हिसाब से हमारा खर्चा जो है वो अट्ठारह रुपये का हो जाएगा। दूसरे डिपार्टमेंट में चार घंटे लेबर यूज़ हुई है, छः रुपये के हिसाब से ये चौबीस रुपये का खर्चा हो जाएगा। तीसरे डिपार्टमेंट में पाँच घंटे लेबर यूज़ हुई है, छः रुपये के हिसाब से खर्चा हमारा तीस रुपये का हो जाएगा। दूसरा जो डिपार्टमेंट है वो मशीन से रिलेटेड डिपार्टमेंट था, तो ट्रेडिशनल सिस्टम में देखा जाएगा कितने घंटे मशीन को काम करना पड़ा है, चार घंटे, तीन रुपये के हिसाब से चार घंटे का खर्चा हमारा बारह रुपये आएगा। फिर चार घंटे तीन रुपये के हिसाब से फिर से बारह रुपये कॉस्ट आएगी और फिर सात घंटे, तो यहाँ पर हमारी कॉस्ट आएगी इक्कीस रुपये। अगर आप इसको टोटल कर लें, तो आपके इसके अंदर कॉस्ट आ जाएगी प्रोडक्ट ए की, प्रोडक्ट बी की और प्रोडक्ट जेड की ट्रेडिशनल सिस्टम से। फिफ्टी प्लस थर्टी प्लस आगे थर्टी हो रहा है hundred and ten rupees per piece. इधर हमारे पास कॉस्ट आ जाएगी, आ, पहली दो कॉस्ट है एटी और उसके बाद ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेल्व, ये फिगर आएगी हंड्रेड एंड सिक्सटीन पर पीस। और फिर thirty two plus forty eight plus thirty plus twenty one, ये कॉस्ट आ रही है one thirty one rupees per piece. Activity based costing के अंदर आप एक्टिविटी से कॉस्ट निकालेंगे। लाइक सबसे पहले हम देखते हैं रिसीविंग के अंदर, रिसीविंग एंड इंस्पेक्शन, इसकी हमने कॉस्ट निकाली हुई है पर यूनिट कॉस्ट डायरेक्टली हमने निकाली है, एक यूनिट की हमारी कॉस्ट कितनी है। रिसीविंग एंड इंस्पेक्शन, एक यूनिट बनाने में हमारा रिसीविंग एंड इंस्पेक्शन का खर्चा thirty three point six zero है, दूसरे के अंदर हमारा ये खर्चा twenty five point six zero है और तीसरे में खर्चा एटीन पॉइंट सिक्स सेवन है। और उसके बाद इसके अंदर था प्रोडक्शन। प्रोडक्शन करने में हमारा जो खर्चा है वो पर यूनिट हमने निकाला हुआ है थर्टी नाइन रुपीज़ है। यहाँ पर वही खर्चा twenty one point one two five है, इसे वन थ्री बोल देते हैं, और ये सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव है। इन तीनों को आप ऐड कर लीजिए, चारों को ऐड कर लीजिए, आपके पास कॉस्ट आ जाएगी। तो पहली कॉस्ट एटी रुपीज़ है दोनों को मिला के, थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स और thirty nine, one fifty two point six zero हमारी कॉस्ट आ रही है एक्टिविटी बेस्ड मेथड से। उसके बाद फिर eighty plus twenty five point six plus twenty one point one three, ये जो फिगर हमारे पास आ रही है वो आ रही है one twenty six point seven three. Thirty two plus forty eight plus eighteen point six seven plus sixteen point two five, यहाँ पे हमारी कॉस्ट आ रही है one hundred and fourteen point nine two. तो अगर आप नोटिस करोगे तो पता चलेगा कि ट्रेडिशनल जो सिस्टम है उसके अंदर आपने लेबर are को यूज़ करके प्रोडक्ट की कॉस्ट निकाली है, और जो एक्टिविटी बेस्ड सिस्टम है उसके अंदर आपने सेटअप है, इंस्पेक्शन है, प्रोडक्शन है, जो भी टाइप का वर्क किया उस टाइप ऑफ वर्क को आपने बेस बना के अपनी कॉस्ट जो है वो निकाली है। ठीक है, कंप्लीट है।